पूरा गेम जो डिपेंडेंट होने वाला है वो रिवीजन पे डिपेंडेंट होने वाला है। अगर रिवीजन ही नहीं होगा, either you have to do it, either you have to regret it. दो ही ऑप्शन है आपके पास। एक बार mht CET exam हो गई, तुक्के के भरोसे पे मत बैठना। तुक्का ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तुक्का लगा सकते हो, लेकिन तुक्के कितने क्वेश्चंस पे लगाना है? मैक्स टू मैक्स 10 क्वेश्चंस पे लगा। आपको प्लीज इस मोमेंट पे पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है, अंडरस्टैंड this, panic बिल्कुल भी नहीं होना है, ओवरथिंक बिल्कुल भी नहीं करना है। So hi everyone, this is Sameer. Last 3 days are remaining for mht CET exam. अगर प्रैक्टिकली मैं आपको बताऊं तो बस 2 ही दिन बाकी है आपके mht CET exam को। और मुझे पता है आप सभी स्टूडेंट्स ने बोर्ड एग्जाम के बाद काफी मेहनत की है सीईटी एग्जाम के लिए। सीईटी एग्जाम में अच्छे परसेंटाइल स्कोर करने के लिए सारे स्टूडेंट्स ने मेहनत की है। बट अब यहाँ एंड तक आके अब लास्ट का जो फाइनल दाव है ना, वो डिसाइडिंग होने वाला है कि आपको जो है एडमिशन मिल पाएगा टॉप 10 कॉलेज में या नहीं मिल पाएगा। देखो सीईटी एग्जाम सारे स्टूडेंट्स इसीलिए दे रहे कि ताकि हमें एक अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन मिले। अब यहाँ से सीईटी एग्जाम में आप फाइनल दाव कैसे लगाते हो, और फाइनल दाव का मतलब है कि आप फाइनल रिवीजन कैसे करते हो, है ना। अल्टीमेटली आपको रिवीजन करके ही जाना है एग्जाम को, क्योंकि पूरा गेम जो डिपेंडेंट होने वाला है वो रिवीजन पे डिपेंडेंट होने वाला है। अगर रिवीजन ही नहीं होगा तो आप भले पूरा सिलेबस कंप्लीट किए हो तो आपको कुछ याद नहीं आने वाला है एग्जाम में। बहुत लोग देखो, एक चीज फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी इंसान, किसी भी बच्चे का मैं एग्जाम्पल ले लूं, किसी भी टॉपर का मैं एग्जाम्पल ले लूं, इधर किसी का भी ना 100% सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं होता। तो ये मिथ ना दिमाग से निकाल ही दो। अब जितना हुआ है ना बस उसी को रिवाइज करना है, और रिवीजन कैसे करना है और फाइनल दाव कैसे लगाना है आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। लिटरली अगर आप इसको मिस कर दिए ना, ये फाइनल दाव को अगर आपने मिस कर दिया ना, तो लाइक आपको रिग्रेट करना पड़ेगा। Either you have to do it, either you have to regret it. दो ही ऑप्शन है आपके पास। एक बार mht CET exam हो गई, या तो रिग्रेट करोगे या तो आपको अभी करके दिखाना है, अभी वक्त है तो आपको करके दिखाना है। You have to decide कि आपको करना है या फिर रिग्रेट करना है। अगर आप रिवीजन करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो, सबसे बेस्ट मेथड मैं आपको बताऊंगा रिवीजन के लिए। बेसिकली मैंने भी कैसे रिवीजन किया था mht CET exam के लिए और सारे टॉपर्स कैसे करते हैं, सब कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Video is going to be very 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 important, watch till the end. सबको एंड तक वीडियो देखना है और सारी चीजें मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। माइंड मैप, Short Notes, कुछ स्टूडेंट्स के मेरे पास Short Notes आए, वो सारे नोट्स, सारे मटेरियल्स आपको मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ। मैं भी आपके प्रिपरेशन में, आपकी रिवीजन में काफी हेल्पफुल हो सकता है। ठीक है, चलो आप फाइनल मैच खेल रहे हो, आप सभी स्टूडेंट्स को पता है फिनाले मैच आ चुका है। फिनाले मैच में आप सभी स्टूडेंट्स को दाव लगाना ही लगाना और रिस्क लेना ही लेना है आपको। अभी रिस्क का मतलब यही है कि अभी इस टाइम से जो है आप सभी स्टूडेंट्स को पॉजिटिव माइंडसेट रख के मैच को खेलना है। मैच को खेलना है यानी कि बस सीईटी एग्जाम के लिए तैयारी करना है पॉजिटिव माइंडसेट रख के। ठीक है, finale match, how to revise.
सिलेबस। यहाँ पे तीन बेस्ट मेथड मैं आपको बताऊंगा रिवीजन करने के लिए। तीन बेस्ट मेथड मैं आपके लिए बताने वाला हूँ इस वीडियो में रिवीजन कैसे कर सकते हो। सबसे पहला जो मेथड है वो है आपका सेल्फ नोट्स। अगर आपने वीडियोस देखते देखते अगर आपने नोट्स बनाए होंगे तो उसी को रेफर करो। देखो अभी इस वक्त लिटरली आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप टेक्स्ट बुक का एक एक लाइन रीड करो, किसी के पास इतना टाइम नहीं है क्योंकि 60 74 चैप्टर्स है, 47 चैप्टर्स तो आपके पास ट्वेल्थ के, ट्वेल्थ के आपके 47 चैप्टर्स है। अगर मैं पीसीएम की मैं बात करूं, अगर आप एक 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 लाइन रीड करते बैठोगे तो कहाँ से ये सारे चैप्टर्स आपके रिवाइज हो पाएंगे? नहीं हो पाएंगे। और चलो ठीक है, 47 चैप्टर्स आपके प्रिपेयर नहीं हुए, आपके 40 चैप्टर्स प्रिपेयर हुए या फिर 35 चैप्टर्स प्रिपेयर हुए, बस उसको 35 चैप्टर्स को या फिर 40 चैप्टर्स को ऐसे आपको रिवाइज करके जाना है कि अगर वो 40 चैप्टर में से कोई भी क्वेश्चन आए आपको सॉल्व करने आना चाहिए। तुक्के के भरोसे पे मत बैठना। तुक्का ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तुक्का लगा सकते हो, लेकिन तुक्के कितने क्वेश्चंस पे लगाना है? मैक्स टू मैक्स 10 क्वेश्चंस पे लगा दो। और वो भी मैं क्या बोलता हूँ कि जो 11th के क्वेश्चंस आते हैं वहीं पे तुक्का लगाया करो। ट्वेल्थ के क्वेश्चंस में आपको एक्यूरेसी पे फोकस करना है। एक्यूरेसी मतलब कि आपको आंसर फाइंड आउट करके सही आंसर मार्क करके आना है। ट्वेल्थ में अगर आपने 40 चैप्टर्स भी प्रिपेयर किए होंगे ना, अगर आपने नोट्स बनाए होंगे, देखो एक स्टूडेंट्स के मैं आपको नोट्स बता देता हूँ, यहाँ पे एक नोट्स भेजे हैं स्टूडेंट्स ने मुझे, यहाँ पे सारे नोट्स उसने भेजे हैं। देखो यहाँ पे जैसे फिजिकल केमिस्ट्री की मैं बात करूँ तो फिजिकल केमिस्ट्री में इसने सोल्यूशन चैप्टर का देखो कितने अच्छे से नोट्स बनाया हुआ है। ऐसे आपने भी नोट्स बनाए होंगे, अगर नहीं भी बनाए होंगे तो ये नोट्स मैं आपको शेयर कर दूंगा स्टार्टिंग से लेके एंड तक। देखो टाइप्स ऑफ सोल्यूशन के इसने एग्जाम्पल भी लिखे, एग्जाम्पल के ऊपर क्वेश्चंस पूछे गए, एक एक चीज इसने मेंशन की है, इसके नोट्स मैंने रेफर किए देके, एक एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स होती है ना उसने सब लिखा हुआ है। Ideal solution, non ideal solution, उसके एग्जाम्पल, वेपर फेज कॉम्पोजिशन, सब कुछ यहाँ पे मिलेगा, रॉल्स लॉ। ऐसे अगर आपने नोट्स बनाए होंगे ना तो आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाला है रिविजन के लिए, क्योंकि आपको बस देखो ये van't Hoff factor, osmotic pressure, osmotic pressure के ऊपर ये ऐसे अगर आपने नोट्स बनाए होंगे ना तो रिवीजन के लिए आपको काफी हेल्प होगी। और उसी तरह देखो माइंड मैप्स भी, सेकंड मेथड जो है, मैंने आपको सेकंड मेथड यही दिया है कि अगर आपने one page strategy, one page strategy starting से मैं बोल रहा था कि हर एक चैप्टर का एक समरी टाइप बनाओ, आपने उस चैप्टर से क्या क्या समझा, आपको उस चैप्टर में कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लगे, इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेस लगे, उसको लिख लो, एक पेज पे ही उतार लो। और मैंने बताया भी था कि आप सभी स्टूडेंट्स को वो वन पेज स्ट्रेटजी का एक फाइल बना लो, एक फोल्डर बना लो, एक फाइल बना लो और उसको रिवाइज करते रहो, ताकि एट अ टाइम आपको पूरा पीसीएम सिलेबस रिवाइज करना है। और पूरा पीसीएम सिलेबस रिवाइज करना हलवा थोड़ी है, पूरा पीसीएम सिलेबस आपको रिवाइज करना है। वन पेज स्ट्रेटजी इसको फॉलो कर सकते थे आप। अगर ये भी नहीं किया है तो ठीक है, माइंड मैप्स एक लास्ट ऑप्शन एक बचता है आपके पास। माइंड मैप्स भी आपको प्रोवाइड किया गया है। देखो यहाँ पे माइंड मैप भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, पीसीएम, ईएमआई का, फिजिक्स का चैप्टर, यहाँ पे देखो माइंड मैप्स में भी सारी चीजें यहाँ पे दी गई है।
पूरा चैप्टर यहाँ पे एक, इधर एक फ्लो चार्ट में दिया गया है आप सभी स्टूडेंट्स को। फैराडेज लॉ क्या होता है, देन यहाँ पे induce current in rotated in uniform magnetic field, eddy current क्या होता है, application of eddy current, then यहाँ पे सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। उसी तरह देखो मैथमेटिक्स के यहाँ पे आपको सारे फॉर्मूलेस दिए गए। देखो यहाँ one upon x square minus a square का one upon two a log x minus a, ऐसे आपको रिवाइज करना है। ये फॉर्मूलेस देखो under root x square minus a square, बार बार देखना है फॉर्मूलेस को। अब पूरा MHT CET exam ना फॉर्मूलेस के ऊपर ही है। फॉर्मूलेस याद है तो आपको क्वेश्चन फटाफट सॉल्व होते जाएंगे, फॉर्मूलेस अगर याद नहीं है तो आप क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाओगे। तो ये माइंड मैप्स भी मैंने आपको प्रोवाइड किए, सारे माइंड मैप्स मैंने आपको प्रोवाइड किए। देखो अगर ऐसा रहेगा quadratic upon repeated repeated linear function होगा तो आपको कैसे करना है, क्वाड्रेटिक अपॉन लीनियर फंक्शन होगा तो कैसे करना है, ये सब कुछ टाइप्स दिया गया है, स्टैंडर्ड टाइप्स दिया गया है। यहाँ पे शॉर्टकट देखो e raise to f of x plus f dash of x आएगा तो e raise to f of x हम लोग डायरेक्टली उसको लिख सकते हैं। ये सब कुछ आपको मैंने माइंड मैप्स वगैरह प्रोवाइड किया है। उसी तरह केमिस्ट्री के भी माइंड मैप्स है हमारे पास। ये इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का माइंड मैप देख लो, यहाँ पे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के माइंड मैप्स यहाँ पे सारे आपको देखने को मिल जाएंगे, सारे important topics, Faraday's law, Faraday's law of electrolysis, then conductance of electrolytic solution, conductance कैसे फाइंड करते हैं, उसका यूनिट क्या है। ऐसे आपको रिवीजन करना होता है। रिवीजन करना कैसे है, या तो आपने पहले सेल्फ नोट्स बनाए, सबसे पहले सबसे बेस्ट रिवीजन। अब मैं अपनी बात बताऊं तो मैंने सेल्फ नोट्स बनाए थे। बेसिकली अगर देखो तो सेल्फ नोट्स सबसे बेस्ट होते हैं रिवीजन के लिए। अगर आप कोई वीडियो भी देख रहे हो ना, दस मिनट का ही क्यों ना हो, उस दस मिनट में आपको क्या समझा है, कौन सा टॉपिक क्लियर हुआ है, आप उसको लिखो। तो आपको कैसा है, वो दस मिनट के वीडियो में आप एक बार लिख दिए ना, आप एक दो मिनट में वो चैप्टर पूरा, एक दो मिनट में वो टॉपिक रिवाइज कर सकते हो। नॉट चैप्टर, एक दो मिनट में आपको पूरा टॉपिक याद आ जाएगा कि ऐसा ऐसा था ये टॉपिक, अगर आप लिखोगे तो। चलो ठीक है, नोट्स नहीं बनाए होंगे तो माइंड मैप्स भी है, अगर माइंड मैप्स भी नहीं है तो ठीक है, वन पेज स्ट्रेटजी को फॉलो कर सकते हो। ऐसे सबसे जो बेस्ट मेथड है वो मैंने आपको बता दी है। अब रही बात जो बैच वन वाले स्टूडेंट्स है जिनका एग्जाम देखो बैच टू सेकेंड में, थर्ड में और फोर्थ में को होने वाला है, आपको प्लीज इस मोमेंट पे पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है। अंडरस्टैंड दिस, पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है, ओवर थिंक बिल्कुल भी नहीं करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बोल रहा हूँ, बिकॉज आपकी फर्स्ट शिफ्ट होने वाली है, आप बहुत ज्यादा एंजाइटी में रहने वाले हो, आपको थोड़ा एग्जाम फियर होगा, जैसे जैसे एग्जाम आएंगे वैसे वैसे थोड़ा एग्जाम फियर बढ़ते जाएगा। लेकिन बिलीव मी आपकी शिफ्ट इजी ही आने वाली है, क्योंकि जो भी मॉडिफिकेशंस होने वाले हैं ये इन लोग स्टूडेंट्स के बीच में बैच टू बैच थ्री वाले में मॉडिफिकेशंस होंगे। बैच टू और बैच थ्री वाले अब इतना डरो मत, मॉडिफिकेशन यानी कि सेम टॉपिक सेम कॉन्सेप्ट, बस वैल्यूज डिफरेंट, मॉडिफिकेशन का ये मतलब होता है।
शिफ्ट आपकी सारे स्टूडेंट्स की इजी ही रहने वाली है। हमें क्या करना है, 200 में से 160 मार्क्स लेके आना है बस सीओईपी वीजेटीआई कॉलेज के लिए। तो 160, 160 से 165 मार्क्स आ रहे हैं ना, तो हमको डेफिनेटली महाराष्ट्र का टॉप 1 टॉप 2 कॉलेज में एडमिशन मिल रहा है। तो 5-6 क्वेश्चन अगर डिफिकल्ट आ भी गए तो स्किप कर दो ना यार। और सबसे most important paper attempting strategy. Paper attempting strategy ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल होती है अगर आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम देते हो तो। आपको पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है, सीईटी का स्पेशली कैसे अटेम्प्ट करना है, अगर उसके ऊपर डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, यस भैया we want paper attempting strategy video. आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं बहुत ही जल्द वो भी वीडियो अपलोड करूंगा कि आपको सीईटी का पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, कैसे सॉल्व करना है, पहले कौन से टॉपिक के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बैच 1 वाले स्टूडेंट्स प्लीज आपको क्या करना है, देखो आपको सिर्फ लास्ट ईयर के जो सॉल्यूशंस है, लास्ट ईयर के पेपर 2023 के पेपर्स, उसके सॉल्यूशंस को देखो। अभी ना कोई नया टॉपिक देखना है, अभी ना कोई नया मॉक टेस्ट सॉल्व करना है, कुछ नहीं करना है आपको। बस आपको क्या करना है, जो आपने जो आपने पढ़ रखा होगा बस उसी को रिवाइज करते रहना है, दैट्स इट, ठीक है। आपको लास्ट ईयर के पेपर्स देखने हैं, उसके सॉल्यूशंस देखने हैं, सिर्फ रिवीजन करते रहो और फॉर्मूलेस को प्रैक्टिस करते रहो। फॉर्मूलेस अगर लिख के प्रैक्टिस करोगे तो that will be more better for you. Formulas आप जितने बार लिखोगे उतने अच्छे से आपको फॉर्मूलेस याद होंगे। और स्पेशली बैच 1 वाले स्टूडेंट्स प्लीज आप मेडिटेशन करना स्टार्ट कर दो। अब यहाँ पे एंड तक आ गए हो, मुझे पता है आप अपना बेस्ट दे सकते हो, सीईटी एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हो। खुद पे भरोसा रखो, देखो फिर कितने अच्छे मार्क्स आते हैं आपके, ठीक है। बस अपने आप पे खुद पे भरोसा रखो और सीईटी एग्जाम एक पॉजिटिव माइंडसेट लेके जाओ और बस एग्जाम देके आओ, फिर देखो आपका आपके मार्क्स कितने अच्छे आएंगे, आप कितने खुश रहोगे। बस माइंडसेट पॉजिटिव रखना और मेडिटेशन करते रहना। एंड प्लीज इस लास्ट 2 दिन में जितना मैक्सिमम हो सकता है, जितनी प्रोडक्टिविटी आपसे निकल सकती है, उतना अपना जो है डेली 100% देना, रिवाइज करते रहना, रिवीजन करते रहना। ओके, नेक्स्ट बैच 2 वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या करना है, आप सभी स्टूडेंट्स को मैंने बताया था कि बैकलॉग की लिस्ट आपको कंप्लीट करनी थी, फुल लेंथ टेस्ट आपको सॉल्व करना था 30 अप्रैल तक। अब फर्स्ट मई से लेके फिफ्थ मई तक आपको 2023 के सारे पेपर्स और विद सॉल्यूशंस सारे पेपर्स को देख लो। तो जो जिनके एग्जाम नाइन्थ मई से है, नाइन्थ मई के बाद है, उन सभी स्टूडेंट्स को क्या करना है, सारे पेपर्स को गो थ्रू करना है। एंड आप सभी स्टूडेंट्स को सिक्स मई को जो है, देखो जो स्ट्रेटजी हम लोग ने शिफ्ट वाइज बनाई थी उसी को स्टिक रहना है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग ही आप अपना प्लान करो। ओके, बैच 3 वाले स्टूडेंट्स के लिए भी देखो, बैच 3 वाले स्टूडेंट्स के लिए भी हम लोग ने जो स्ट्रेटजी डिस्कस की थी शिफ्ट वाइज स्ट्रेटजी में, वही स्ट्रेटजी को फॉलो करना है आप सभी स्टूडेंट्स को। अभी क्या करना है आपको, 1 मई से लेके फिफ्थ मई तक 2023 के सारे पेपर्स को देख लो और 11th के सारे चैप्टर्स, 5-5 चैप्टर्स एटलीस्ट आप प्रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि आपको 15 डेज एक्स्ट्रा मिल चुके हैं, 15 दिन एक्स्ट्रा मिल चुके हैं। 15 दिन में आप बहुत सारा सिलेबस कवर कर सकते हो।
और आप लकी हो बैच थ्री वाले, आप बहुत ज्यादा लकी हो, लिटरली आप बहुत ज्यादा लकी हो, क्योंकि इतना टाइम ना किसी को नहीं मिलता है। एंड ये लास्ट चार पांच साल में पहली बार हुआ है कि लाइक सीईटी एग्जाम में बच्चों को पंद्रह पंद्रह दिन का गैप मिला है। ये आप सच में बहुत ज्यादा लकी हो, इसलिए आपको जो है पंद्रह दिन का गैप मिला है। अदरवाइज एक ही हफ्ते में पीसीएम का भी एग्जाम खत्म हो जाता था। एक ही हफ्ते में, एक हफ्ते में आपका पीसीएम, एक हफ्ते में आपका पीसीबी, दो हफ्ते में एग्जाम खत्म। लेकिन आप बहुत ज्यादा लकी हो, लिटरली आपको पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिला है। तो प्लीज आप ज्यादा और हार्डवर्क करो और अच्छे से स्मार्ट वर्क करो, सारी चीजें प्रॉपर तरीके से करो, ठीक है। आई होप सारे डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे। सारे नोट्स वगैरह जो है, सारे पीडीएफ्स वगैरह जो है ऑलरेडी टेलीग्राम पे भी अवेलेबल है, माइंड मैप्स, नोट्स, सारी चीजें जो है टेलीग्राम पे अवेलेबल है, ऑल्सो ऐप पे भी अवेलेबल है। और जो फाइनल टिप्स होने वाली है दो हज़ार तेईस के क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है, प्लीज उसको सॉल्व करो। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, अब जब फर्स्ट शिफ्ट होगी, जब एनालिसिस करेंगे, फिर हम लोग वहां पे देखेंगे दो हज़ार तेईस के क्वेश्चंस कितने रिपीट हो रहे हैं, नहीं हो रहे, ठीक है। दो हज़ार तेईस के पेपर्स आपको सॉल्व करने ही करने, उसको एज अ मॉक टेस्ट दे दो। अगर जो जिनका एग्जाम जो नाइन्थ मई के बाद है ना, प्लीज आप दो हज़ार तेईस के पेपर को एज अ मॉक टेस्ट दो। दो हज़ार तेईस के paper as a mock test solve करो, वहां पे आप अपनी मिस्टेक्स को फाइंड करो, एनालिसिस करो, ठीक है। डेली फॉर्मूला, फॉर्मूले पे ही पूरा गेम डिपेंडेंट है, जैसे मैंने आपको बताया, और मिस्टेक्स एनालिसिस के ऊपर काम करो, ठीक है। अगर आपको पेपर अटेम्प्टिंग स्ट्रेटजी पे वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, लाइक हम लोग बहुत ही जल्दी उसको भी अपलोड कर देंगे, ठीक है। आई होप सारे डाउट्स क्लियर हो गए हैं। बस थोड़ा सा माइंड को फ्रेश रखना, बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है। आप अपना बेस्ट दे के आओगे, आप अपने ब्रेन को खुद को यही बोलो कि लाइक आप अपना बेस्ट देने वाले हो, आप अपना हंड्रेड परसेंट देने वाले हो, बस यही चीज है, ठीक है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताना, वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। अगर पहली बार आए हो चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।